Hello friends, welcome to my channel StudywithShruti. तो इस वीडियो में हम डिस्कस करते हैं integrating patient education in nursing process. तो इसमें क्या होता है कि nursing प्रोसेस जो है वो एक सिस्टमेटिक अप्रोच होती है पेशेंट को प्रोवाइड करने के लिए केयर। इसमें चीज़ें इन्वॉल्व होती हैं असेसमेंट, डायग्नोज, प्लानिंग, इम्प्लीमेंटेशन और इवेल्युएशन। तो ये स्टेप्स पेशेंट एजुकेशन में कैसे हेल्प करते हैं, कैसे इनका इंटीग्रेशन हो सकता है, वो हम देखते हैं। तो nursing प्रोसेस का सबसे पहला स्टेप होता है असेसमेंट। तो इसमें nursing प्रोसेस में क्या होता है कि जो भी कलेक्शन होती है डाटा रिलेटेड टू पेशेंट की जो फिजिकल हेल्थ होती है वो हम क्या करते हैं, कलेक्ट करते हैं। और पेशेंट एजुकेशन में हम क्या देखते हैं कि कैसे मतलब नर्स जो है वो असेस करती है कि क्या स्टाइल है, क्या एबिलिटीज़ हैं पेशेंट की लर्निंग को लेकर, कि कैसे पेशेंट लर्न कर सकता है। उसके बाद आता है डायग्नोसिस। डायग्नोसिस में क्या होता है कि नर्सिंग डायग्नोज बनाए जाते हैं कि कैसे क्या क्या इंटरफेरेंसेस होते हैं डाटा कलेक्शन के बेस पे, कैसे क्या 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 प्रॉब्लम हो सकती है उसको डायग्नोज करके लिखना होता है। और एज अ पेशेंट एजुकेशन में डायग्नोसिस का क्या होता है कि सर्टेन नीड्स देखी जाती हैं पेशेंट एजुकेशन को रिगार्डिंग कि क्या पेशेंट की नीड है, क्या पेशेंट को हमें सिखाना है, कैसे एजुकेशन जो है उसको नीडेड है। उसके बाद आता है प्लानिंग। प्लानिंग में क्या होएगा, प्लानिंग में यहाँ पे इन्वॉल्व होता है कि हम बहुत सारे सेट जो है गोल्स के वो रखते हैं और उसके बाद इंटरवेंशंस बनाते हैं कि हमें ये करना है, ये ये प्रोसीजर हमें फॉलो करना है। और यहाँ पे क्या होता है कि हम सेट करते हैं गोल्स को और टी मतलब डेवलप करते हैं टीचिंग प्लान को, आइडेंटिफाई करते हैं कि कौन से रिसोर्सेज की हमें नीड होगी, क्या क्या मेथड्स हैं जो हमें रिक्वायर्ड होंगे इस पेशेंट को टीच करने के लिए। उसके बाद आता है इम्प्लीमेंटेशंस। यहाँ पे क्या होता है कि जो भी हमने यहाँ पे इंटरवेंशंस बनाई हैं, जो भी गोल्स या प्लान्स हमने बनाए हैं, उन सबको हम यहाँ पे इम्प्लीमेंट कर देते हैं, एग्जीक्यूट कर देते हैं पेशेंट के ऊपर। हम उनको करके दिखा, मतलब पेशेंट के ऊपर उसको कर देते हैं। और यहाँ पे क्या होता है कि जो भी हमने यूटिलाइज़ की थी चीज़ें, जो भी हमारे पास रिसोर्सेज या मेथड्स हमने देखे थे, हम उनको यूज़ करते हैं, हम उनको यूज़ करके पेशेंट को एजुकेशन प्रोवाइड करते हैं। और वो एजुकेशन पेशेंट सेंटर्ड अप्रोच होती है, ना कि टी, टीचर सेंटर्ड अप्रोच। उसके बाद इवेल्युएशन में क्या होता है कि यहाँ पे हम देखते हैं कि जो भी हमने गोल सेट किया था, जो भी हमारे गोल था वो अचीव हुआ है या नहीं अचीव हुआ है। और यहाँ पे हम देखते हैं कि यहाँ पे भी हमारा सेम होता है कि जो हमने पेशेंट एजुकेशन उसको देनी थी पेशेंट को, वो पेशेंट को समझ आई है या नहीं है, मतलब हमारा गोल यहाँ पे अचीव हुआ है या नहीं हुआ है।